लोग मार्केट को टाइम नहीं देते हैं सीखने के लिए और डायरेक्टली आ जाते हैं पैसा लेकर। हमारे पास एक लाख है, हम लोग दिन रात मेहनत करेंगे, हम ट्रेड करेंगे, दस का बीस होगा, बीस का चालीस होगा, ऐसा कभी होता नहीं है। अगर स्क्रीन पे आप लोग देखोगे मोर देन फाइव लाख का प्रॉफिट चल रहा है। एक दिन था जहां पे मेरा ईयरली पैकेज फोर लाख के आसपास था। From one year salary to one day profit, ये जर्नी मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाला हूँ। Hi everyone, this is Subashish और बहुत सारे लोग मुझे power of stocks के नाम से जानते होंगे। आज मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ वाई trading. बहुत सारे लोग मुझे पूछते हैं सर आप trading करियर ही क्यों चूज किए। लोगों के पास एक मिसकंसेप्शन है, अगर कुछ नहीं हुआ तो trading करना है, अगर पैसा कम है तो trading से बन सकता है। It's a shortcut but it's not. मैं आपको बताने वाला एज ए professional ट्रेडर कितना डिफिकल्ट हो सकता है, कितना टाइम, डेडिकेशन, एफर्ट्स ये लगता है, इन डिटेल्स में मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ। और आज मैं आपको बताने वाला हूँ what is the real meaning of power of stocks. Okay, तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अगर मैं आपको इन शॉर्ट बताऊं पावर ऑफ मतलब trading के अंदर कितना ज़्यादा पोटेंशियल है, अगर मैं आप लोगों को दिखाऊं, अभी मेरा कुछ पोजीशन चल रहा होगा जिससे आपको पता है मैं ट्रेडर हूं, trading करता रहता हूं। अगर स्क्रीन पे आप लोग देखोगे मोर देन फाइव लाख का प्रॉफिट चल रहा है। एक दिन था जहां पे मेरा ईयरली पैकेज फोर लाख के आसपास था। From one year salary to one day profit, ये जर्नी मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाला हूँ, सो that कि नहीं आप लोगों के पास एक प्रोस्पेक्टिव रहे वाई trading. सो डायरेक्टली मैं आप लोगों को लेके चलता हूँ 2014, जहाँ पे मेरा इंजीनियरिंग का फाइनल ईयर था। उस टाइम पे मुझे डिसाइड करना था कि आगे लाइफ में करना क्या है, क्योंकि एकेडमिक मेरा इतना स्ट्रांग नहीं था, सिक्सटी परसेंट था नहीं, लेकिन हाँ एक डिग्री था मेरे पास। तो मैं सोच रहा था मैं करूँ क्या इन फ्यूचर। तो उस टाइम पे मेरा कन्फ्यूजन चल रहा था, जैसे आप लोग भी कन्फ्यूजन हो रहे होंगे। उस टाइम पे मैं trading के बारे में थोड़ा बहुत सुना था, कहीं फ्रेंड से हो गया, कहीं फ्रेंड के ब्रदर से हो गया, थोड़ा बहुत मुझे आइडिया था। ये टॉपिक लेके मैं घर पे गया एज यूजुअल, जैसे जॉब तो मिलने से रहा क्योंकि सिक्सटी परसेंट था नहीं, तो मैंने जाके पेरेंट्स को बताया कि नहीं मुझे trading करना है। जब trading का नाम सुने इनिशियली वो बोले ठीक है, लेकिन जब सराउंडिंग से वो बात की, अपने फैमिली मेम्बर से या फिर फ्रेंड से बात किए, everyone is like trading is gambling, इसके अंदर पैसा मत डालो, इसके अंदर पैर मत फंसाओ। वो लोग आके मुझे बोले कि नहीं trading से थोड़ा सा दूर रहे। तो मैंने सोचा कि नहीं थोड़ा सा ट्राई किया जाता है, देखा देखता हूँ मार्केट होता क्या है। तो फाइव थाउजेंड कोर्स था, मुझे आज भी याद है। जब मैंने वहाँ पे गया तब मुझे समझ में आया प्राइस दिखता कैसा है या फिर चार्ट्स कैसे दिखते हैं, इंडिकेटर कैसे दिखते हैं, क्योंकि उससे पहले मैं बस सर्च करता था how much I can earn from stock market, monthly मुझे कितना पैसा मिल सकता है, जैसे आप लोग करते होंगे। तो ये सारे मुझे आइडिया नहीं था stock market होता क्या है, बस मुझे ये दिख रहा था कि नहीं हाँ यहाँ से शॉर्टकट वे से पैसा मिल सकता है इनिशियल डेज में। तब मैंने जब कोर्स किया तभी मैंने फर्स्ट लुक जब देखा तब थोड़ा सा मुझे फैसिनेटिंग लगा, क्योंकि मार्केट में प्राइस मूव हो रहा है, उसको जज करने के लिए कुछ इंडिकेटर है, कुछ प्रोसेस है, वो सारे चीज़ें मैं फॉलो करने का कोशिश कर रहा था। तो इसके लिए मुझे stock market बहुत ही ज़्यादा फैसिनेट लगा, क्योंकि ऐसा कोई फील्ड तब तक मैंने देखा नहीं था जहाँ पे इतना इंटरेस्टिंग लगता हो।
जॉब में मुझे हमेशा ये लगता था कि नहीं, हाँ, पहले बात है मुझे इंटरव्यू में बैठ नहीं पाता था, इसके लिए मुझे थोड़ा सा जॉब से दूर जाने का ही कोशिश था कि नहीं, हाँ उन लोग शायद मुझे अंडर एस्टिमेट कर रहे हैं। उस टाइम पे मेरे पास कॉन्फिडेंस बहुत था, मैं सोचता था हाँ मैं कुछ ना कुछ ज़िंदगी में कर लूँगा। मैंने कभी छोटा ड्रीम देखा नहीं है। और मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा, मेरे हिसाब से dream small is like a crime. Okay, तो ये क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि अगर आप खुद सोचिए, आपके पास भी दो पैर है, मेरे पास भी दो पैर है, दो हाथ है, एज यूजुअल हम लोग ह्यूमन बींग्स है, लेकिन कोई एक लाख कमा रहा है, कोई दस लाख कमा रहा है, कोई पाँच लाख कमा रहा है, कोई पाँच हज़ार कमा नहीं पा रहा है। इसके पीछे का ओनली वन रीजन है कि नहीं, डेडिकेशन नहीं है, उतना बड़ा गोल नहीं है, उतना बड़ा ड्रीम नहीं है। उस टाइम पे मैं भी सोचता था, लेकिन रियलिटी में इट्स ए कंप्लीटली डिफरेंट, क्योंकि मुझे इंटरव्यू में बैठने नहीं मिलता था। फिर मैंने डिसाइड किया कि नहीं, मुझे trading ही करना है और trading से ही पैसा बनाया जा सकता है। ये मेरा इनिशियल थॉट था। लेकिन मैंने एज यूजुअल घर वालों को पैसा मांगा, हंड्रेड एंड टेन परसेंट उन लोगों ने मना किया, क्योंकि trading से मतलब पैसा trading के लिए हम लोग दे नहीं सकते। पढ़ाई तेरा लोन में करा दिए, अभी तेरे पास इंजीनियर डिग्री है, तेरे को अगर करना है तुझे खुद का हुए खुद फाइंड आउट करना पड़ेगा। मेरे पास एक ही ऑप्शन बचा था उस टाइम पे, मेरे पास डिग्री था, मुझे लगा इसको यूज करके मैं जॉब करूंगा, करेक्ट। उस टाइम के बाद फिर मैंने बैंगलोर आया, एज यूजुअल बैंगलोर में सॉफ्टवेयर आईटी कंपनी का जॉब बहुत सारे हैं, तो मैं वहाँ पे आया, जैसे सब फ्रेंड लोग आ रहे थे मैं आया, एक कोर्स करना पड़ा क्योंकि एकेडमिक परसेंटेज लेस था, एक कोर्स करना पड़ा। उसके बाद तीन से चार महीने के बाद मुझे जॉब मिल गया। लेकिन एक पॉइंट मैं आपको क्लियर बताना चाहूँगा, मेरा एंड गोल भले trading था, लेकिन बहुत सारे लोग एक मिसकंसेप्शन लेके आते हैं, उन लोग पढ़ाई ख़त्म नहीं करते और आ जाते हैं कि नहीं हमको trading ही करना है और कुछ करना नहीं है। मेक श्योर कि नहीं, प्रूव it yourself first. पहले आप लोगों को अपना जो बेसिक एजुकेशन ने घर वाले ने दिया है उसको पहले कंप्लीट करो, पहले प्रूव करो कि ना आप पैसा कमा सकते हो, फिर अपना लाइन आप डिसाइड कर सकते हो आपको कौन से लाइन में जाना है। और उस टाइम पे अगर मैं आपको बता रहा हूँ, अगर मेरे पास पैसा होता या घर वालों ने मुझे पैसा दे दिया होता इनिशियल स्टेज में, तो आज मैं ट्रेडर नहीं होता। It's a fact. Initial stage में जोश था, बहुत अच्छा पैशन था मार्केट के ऊपर, मैं ट्रेडर बनूंगा, ये गोल भी डिफाइन हो चुका था, लेकिन एक्सपीरियंस नहीं था। हंड्रेड एंड टेन परसेंट इनिशियल स्टेज में वो कंप्लीटली जीरो हो सकता है। अगर मेरे पास होता मैं भी कर चुका होता, कि मेरा पहला प्रायोरिटी था मुझे कैपिटल अरेंज करना है trading के लिए। आई होप मेरा पॉइंट आप लोग समझ रहे होंगे। पहले कैपिटल चाहिए trading के लिए, और मैंने मेरा इंजीनियरिंग डिग्री यूज किया प्लस कोर्स किया, उसके बाद मुझे जॉब मिल गया। इनिशियल टाइम में सब लोग पंप अप थे, मैं भी था कि नहीं हाँ जॉब मिल गया, trading अभी मैं कर लूँगा, पैसा आ जाएगा, सैलरी से मैं यूज करूँगा। मुझे याद है, मुझे लगता था दो तीन महीना मैं जॉब करूँगा, उसके बाद वो सैलरी यूज करके एक छोटा सा एक दो लाख का लोन लेके मैं trading स्टार्ट कर सकता हूँ। लेकिन ट्रस्ट मी, मैंने तीन महीना सोचा था, लेकिन it will take one and half year to quit my job. इसके पीछे का रीजन क्या है मैं आपको बताता हूँ। इनिशियल टाइम में मैंने सोचा कि ना एक महीने का सैलरी आएगा। एक फैक्ट बताता हूँ, उस दिन मुझे याद है मेरा सैलरी क्रेडिट हुआ था, मैंने stock market के अंदर कमोडिटीज़ के अंदर सिंगल डेज के अंदर नाइन्टी परसेंट कैपिटल गवा दिया था। आपको समझ में आ रहा होगा, पहला सैलरी है, सब फ्रेंड लोग कुछ ना कुछ प्लान कर रहे हैं, क्या खरीदना चाहिए, फ़ोन लेना चाहिए, कहीं पे जाना चाहिए, लेकिन मेरा नाइन्टी परसेंट का कैपिटल ड्रॉ डाउन हो गया था।
मेरे मन में बस यही था कि नहीं इसके पीछे का रीज़न क्या था। मैं हमेशा जब भी लॉसेस होता था एक चीज़ें मैंने क्लियर रखा कि नहीं मुझे इसके पीछे का रीज़न जानना है। लॉसेस अच्छा हुआ आज हो गया, क्या पता कल सुबह मेरे पास 1 लाख होगा, अच्छा हुआ 1 लाख नहीं है, इसके लिए मेरा आज लॉसेस कम है। एक टाइम ऐसा था जहाँ पे मुझे रेंट देने के लिए भी टाइम पैसा अरेंज करना पड़ता था, लोन लेना पड़ता था या फ्रेंड से हेल्प मांगना पड़ता था। नो डाउट अगर मैं फ्रेंड से हेल्प मांगूँगा उन लोग सजेशन फ्री में देते थे, trading छोड़ दे नहीं तो बर्बाद हो जाएगा। और आज एक ऐसा डेट है उन्हीं लोग टाइम मांगते हैं कि नहीं trading सीखना है तेरे से, कब तू फ्री हो पाएगा, टाइम दे के trading हम लोग को सिखा दे। आई होप मेरा पॉइंट समझ रहे होंगे, क्योंकि मेरे इनर वॉइस क्लियर था कि नहीं मुझे ट्रेडर बनना है। वन एंड हाफ ईयर जॉब के अंदर मैंने 20 मिनट से ज़्यादा कभी ब्रेक लिया नहीं। इसके पीछे का रीज़न क्योंकि मुझे टाइम देना था मार्केट को। बहुत सारे लोग खुश थे अपने जॉब से, सैलरी से, उन लोग अपना डिस्कशन करते हैं, 2-3 बार ब्रेक लेते थे, लेकिन मैं पूरा कंप्यूटर स्क्रीन के सामने स्टिक रहता था। पैसा लूज हुआ तो हुआ क्यों, ऐसा कौन सा पॉइंट है जो मैंने मिस किया है लाइफ के अंदर, जो बाकी सारे लोगों ने सीखा है और मैंने नहीं देखा है। प्रोफेशनल ट्रेडर कैसे बिहेव करता है, बहुत सारे बुक पढ़े, बहुत सारे ब्लॉग देखे, बहुत सारे वीडियो देखे, तब मुझे समझ में आया इट्स ऑल अबाउट psychology. लोग मार्केट को टाइम नहीं देते हैं सीखने के लिए और डायरेक्टली आ जाते हैं पैसा लेकर, हम ट्रेड करेंगे 10 का 20 होगा, 20 का 40 होगा, ऐसा कभी होता नहीं है। अगर मैं आपको एक स्टेटमेंट बोलूँ, जस्ट इमेजिन आज आपने ट्रेड किया, 100 था 200 हो गया, 1 लाख था 2 लाख हो गया, 4 का 16 हो गया, 20 का 25 हो गया, जस्ट इमेजिन करोड़ का 2 करोड़ हो गया, आप खुद पागल हो जाओगे, you can not handle money. पहले आपको स्लो एंड स्टडी सीखना पड़ेगा। लॉसेस है इसके लिए प्रॉफिट का मजा है। अगर आप लॉसेस नहीं जानते मार्केट के अंदर हो सकता है तो फिर आप trading के लिए बने नहीं हो। तो वन एंड हाफ ईयर के बाद जब मैंने जॉब छोड़ा तभी भी कुछ सिचुएशन अच्छा नहीं था, 100% में ट्रेडर बना नहीं था, मुझे स्टिल टाइम लग रहा था, लेकिन मुझे समझ में आ गया था आज नहीं तो कल मैं इजीली ट्रेडर बन जाऊंगा। और मैंने उस टाइम पे डिसाइड किया, क्योंकि नो डाउट अगर मैं जॉब के अंदर trading के रिलेटेड वीडियो देखूंगा, ब्लॉग देखूंगा तो मैनेजर कभी खुश नहीं होगा, उसके लिए मुझे अप्रिसिएशन ज़्यादा मिला नहीं था। और वो मुझे मोटिवेट किया कि नहीं अगर यहाँ से मैं अपने ऊपर अगर इतना टाइम इन्वेस्ट करता, इससे ज़्यादा परसेंटेज तो मुझे डेफिनेटली मिल सकता है। तो मैंने डिसाइड किया, इकट्ठा किया पैसा, लोन लिया बैंक से, उसके बाद मैंने क्विट किया। और क्विट करने के बाद मैंने एक प्रॉमिस किया मेरे से, एक साल मैं अपने आप को टाइम दूंगा, अगर एक साल के अंदर मैं ट्रेडर नहीं बना तो ज़िंदगी में trading का तो एटलीस्ट बात नहीं करूंगा। और उस टाइम पे मैंने क्विट करने का एक अच्छा रीज़न मैं आपको बताता हूँ। फर्स्ट थिंग, उस टाइम पे मुझे भी फियर लगता था कि नहीं हाँ एक सैलरी आ रहा है, पैसा आ रहा है, कंफर्टेबली लाइफ चल रहा है, लेकिन एक पॉइंट आने वाला था। मैं बार बार सोचता था आज मेरा एज अगर 25 या 26 है, आज मैं अगर क्विट नहीं करता हूँ जॉब तो 40 के एज में या 30 के एज में it will become very difficult, क्योंकि बहुत सारे डिपेंडेंसी आ जाएंगी उस टाइम पे। तो मैंने ये चूज़ किया, मैंने ट्राई किया, जो फियर था वो मैंने कैलकुलेटेड रिस्क लिया। मैंने क्या कैलकुलेटेड रिस्क लिया, एक डेढ़ साल जॉब किया, कुछ पैसा इकट्ठा किया, 10-12 लाख मेरे हाथ में थे। मैंने ये सोचा एक साल तक मैं मार्केट में सर्वाइव कर सकता हूँ, एक प्लान बनाया, रोड मैप बनाया, फिर उसके बाद मैंने जॉब क्विट किया। बहुत सारे लोग ये डायरेक्टली आ जाते हैं कि नहीं सर हमारे पास 1 लाख है, हम लोग दिन रात मेहनत करेंगे पैसा मिल जाएगा। ऐसा कभी होता नहीं है। ऑलवेज टेक कैलकुलेटेड रिस्क। इसलिए मैं बोलता हूँ आप लोग डरते इसीलिए हो क्योंकि आपका रिस्क कैपेसिटी सही नहीं है। अगर आप रिस्क कैपेसिटी सही कर लोगे तो आपको फियर ऑफ trading नहीं रहेगा या फियर ऑफ लाइफ नहीं रहेगा। आई होप ये सारे पॉइंट आप समझ रहे होंगे। उसके बाद 1.5 इयर्स के बाद स्लो 5-6 महीने मुझे और लगे और उस टाइम पे मैंने डिसाइड किया power of stocks ये वीडियो स्टार्ट किया, क्योंकि उस टाइम तक मुझे समझ में आ गया था power of stocks का कितना पावर है, कितना पैसा आप जनरेट कर सकते थे, लेकिन मेरा वॉइस कहीं तक रीच नहीं हो रहा था। फिर लोगों को बिलीव दिलाने के लिए मैंने यूट्यूब चैनल स्टार्ट किया, फिर ये धीरे धीरे ग्रो होने लगा। आज तक मैंने कभी यूट्यूब चैनल प्रमोट नहीं किया है। मैं ये फील करता हूँ अगर मेरे ऑडियंस जेन्युइन है, ऑर्गेनिक है, तो ही मैं ये अच्छा है, क्योंकि मैं भी उस टाइम पे ढूंढ रहा था कि नहीं कौन कौन सा पर्सन पैसा कमा रहा है। तो इसके लिए जर्नी स्टार्ट हुआ। 18 गया, 19 भी बहुत अच्छा था, टर्निंग पॉइंट आया 2020 का, जब पैंडेमिक था, मार्केट क्रैश हो रहा था, और उस टाइम से मैं 2018 से मार्केट को देख रहा हूँ कि नहीं ये एक क्रैश सिनेरियो में है, मार्केट ओवर वैल्यूड है। तो मैंने क्या किया 2020 में जब पैंडेमिक, पैंडेमिक का न्यूज आया, मार्केट में न्यूज हिट किया और उस टाइम पे ऑलमोस्ट बैंक निफ्टी 30,000 के आसपास चल रहा था। I sorted it, made more than 70 lakhs in a 1 month of period, और वो कैपिटल से धीरे धीरे करके 2020 I made more than 3.7 CR on that whole year, that to be only on profit from trading. I hope मेरा पॉइंट आप लोग समझ रहे होंगे। इतना डिफिकल्ट नहीं है। आप लोगों को लग रहा होगा ट्रेडर बनने के लिए आप कल सुबह उठ के आ जाओगे, 10 ब्लॉग पढ़ लोगे, 10 क्लासेस ले लोगे तो आप ट्रेडर बन जाओगे। ये इतना सिंपल नहीं है, आपको पहले डेडिकेशन देना पड़ेगा। बहुत सारे लोग मुझे पूछते हैं आप trading उस टाइम पे क्यों स्टार्ट किए थे सर, आप जॉब कर सकते थे या दूसरा चीज़ें कर सकते थे या फिर जॉब को कंटिन्यू करके कर सकते थे। लेकिन हर मॉर्निंग में जब मैं उठता था मुझे लगता था कि नहीं, I am not doing what I, मतलब मुझे वो काम फील ही नहीं हो रहा था मैं क्या कर रहा हूँ। जब trading का बात आता था तब मुझे कनेक्टेड रिलेटिव लगता था। इसलिए मैं बोल रहा हूँ ये भी एक फील्ड है, अगर आप लोग इसके अंदर पैशनेट हो तो थोड़ा सा आप लोगों को थोड़ा सा ज़्यादा एफर्ट देना पड़ेगा। हार्डवर्क, डेडिकेशन, ये सारे चीज़ें, वर्डिंग थोड़ा सा डिक्शनरी से हटा दो। अगर आपको डॉक्टर बनना है 10 घंटा का आपको टाइम लगता है पढ़ने के लिए। सेम ट्रेडर अगर आपको बनना है तो आपको एक डेडिकेशन देना पड़ेगा, टाइम यूटिलाइज करना पड़ेगा, करेक्ट। तो आप लोग प्रोसेस के ऊपर फोकस करो। जैसे मैं एक रोड मैप बनाया था, जैसे जॉब छोड़ा, रोड मैप था मेरे पास, हर दिन trading के लिए मेरे पास एक रोड मैप होता है, सुबह मैं उठ के करूंगा क्या। जैसे मैंने आप लोगों को प्रॉफिट अभी दिखाया, 5 लाख से ज़्यादा प्रॉफिट दिख रहा था, वो रोड मैप, वो ट्रेडिंग प्लान कल से रेडी हो चुका था। दो चीज़ों के लिए मैं अपने आप को बहुत ब्लेस्ड मानता हूँ। फर्स्ट थिंग, मेरे घर वालों ने मुझे इनिशियल टाइम में कभी पैसा दिया नहीं था या फिर मेरे पास पैसा था नहीं, पैसा नहीं था, इसके लिए मैंने टाइम यूटिलाइज किया चीज़ों को सीखने के लिए, stock market होता क्या है, और वो आज मुझे पेड अप कर रहा है। अगर इनिशियल स्टेज में मेरे पास पैसा होता 110% में पैसा उसको गवा देता और मैं भी खुद बोलता मार्केट एक गैम्बलिंग प्लेस है, क्योंकि मैंने सही एफर्ट्स एंड टाइम दिया नहीं था मार्केट को समझने के लिए। जस्ट बिकॉज मेरे पास कुछ कपल ऑफ बक्स थे या कपल ऑफ लाख्स थे, मैंने मार्केट में लगा दिया। अगर लॉस होता है I need to blame someone, जैसे ह्यूमन नेचर होता है तो मार्केट को ही ब्लेम करते हैं लोग, मार्केट पैसा देता नहीं है। एक पॉइंट मैं आपको क्लियर करना चाहता हूं, अगर स्टॉक मार्केट सौ रुपए से दो सौ तक जाता है that means there is opportunity to make money hundred and ten percent. अगर दो सौ से कोई स्टॉक चार सौ जा रहा है, बस आपको वे फाइंड आउट करना है किस तरीके से आप दो सौ दस में खरीद के उसको दो सौ अस्सी में बेच पाओ। उस, आप जो मिडिल पार्ट है वो पोर्शन आप कैसे घर लेके आ पाओ, वो आपका स्किल डिफाइन करता है। इन द एंड में मैं आपको कुछ पॉइंट्स बताना चाहूंगा, सिंप्लीफाइड मैं आपको बताना चाहूंगा। कुछ पॉइंट्स आपको मे भी बुरा लग सकता है, लेकिन ये मेरा लाइफ का एक्सपीरियंस है, इसीलिए मैं आप लोगों को बता रहा हूँ। फर्स्ट थिंग, कुछ लोग आके कमेंट करते हैं sir money is not that important, money is not everything. मैं बोलता हूँ एक पॉइंट ध्यान में रखो, ये लाइन बोलने से पहले मेक श्योर आप एनफ कैश रखे हुए हो या एनफ पैसा बना चुके हो, क्योंकि घर से बाहर निकलते हो आपको पैसा का नीड होता है, आपका पैसा जरूरत पड़ता है। आपके पास अगर सफिशिएंट पैसा है तभी जाके आप लाइन बोल सकते हो मनी इज नॉट एवरीथिंग। फिर आप लाइफ के दूसरे एस्पेक्ट के ऊपर काम कर सकते हो, दूसरे चीज़ों के ऊपर ध्यान दे सकते हो। इसके लिए मेक श्योर करो कि नहीं जो आपका मटेरियल नीड है, जो आपका बेसिक नीड है, वो पहले पूरा करो। मैं भी विश करता था जब बस में जाता था, हाँ मेरे पास भी ये कार हो, ये गाड़ी हो, ये बंगला हो, मैं भी सोचता था। लेकिन विश और ड्रीम और रियलिटी कंप्लीटली डिफरेंट होता है। इसके लिए मैं आप लोगों को बोलता हूं, अगर आप लोग कोई विश किए हो तो make sure work for it, otherwise ये अननेसेसरी चीज़ें चली जाएंगी और आप लोगों के अंदर भी कोई मिलीनियर होगा, बिलियनियर होगा, या आपके पास भी एक मिलीनियर आइडिया होगा, बस आपको वो कॉन्फिडेंस नहीं है अपने ऊपर कि नहीं आप एक नेक्स्ट स्टेप जाकर उसके ऊपर काम करो। मैंने उस टाइम पे विश किया था, काम किया था। अगर आज आप मुझे देख रहे होंगे लाखों के प्रॉफिट या करोड़ों के प्रॉफिट या कोई लग्जरी कार देख रहे होंगे, ये ओवरनाइट कभी नहीं बना है, it will take time. In the end में मैं आपको ये बताना चाहूंगा, don't just wish for it, make sure work for it, तभी आपके लाइफ ईजी हो जाएगा। जो आपका ड्रीम है वो रियलिटी में कन्वर्ट हो सकता है। Thank you everyone.
अगर आप इस टॉक के एंड तक पहुंच चुके हैं तो मैं आपको Josh Talks का एक दूसरा रूप भी दिखाना चाहता हूं, जिससे मैं काफ़ी देर से जुड़ा हुआ हूं और मुझे बहुत बहुत ज़्यादा पसंद है कि वो क्या कर रहे हैं। Josh Talks ने एक नया ऐप लॉन्च किया है जिसका नाम है जोश स्किल्स। अब वो नया नहीं रहा, काफ़ी टाइम से है, लाखों लोग उसको अब यूज़ करते हैं। और जोश स्किल्स पे आप अपनी ज़िंदगी के लिए कोर्सेज ढूंढ सकते हैं। वो कोर्स नहीं जो आपको physics, chemistry, commerce, business studies पढ़ाएंगे, वो कोर्सेज जो आपकी ज़िंदगी में आपको कैसे जीना चाहिए वो सिखाएंगे। मैंने खुद जोश स्किल्स पे बहुत सारे कोर्सेज बनाए हैं, पब्लिक स्पीकिंग पे, इमोशनल क्राइसिस कैसे हैंडल किया जाए, अपनी पर्सनालिटी कैसे डेवलप की जाए। हर एक कोर्स में डेली क्विजेज हैं, एक्सरसाइजेज हैं, एक बहुत ही खूबसूरत कम्युनिटी है जो आपको सपोर्ट करेगी, आपको इनकरेज करेगी। आज ही डाउनलोड करें जोश स्किल्स का ऐप और उनके कोर्सेज एक्सप्लोर करके अपनी ज़िंदगी को आगे बढ़ाएं।